हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे दोस्तों। स्वागत है आपका sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में लेकर के आया हूँ आप लोगों के लिए नई भर्ती की सूचना। नई भर्ती 2021 में अभी हाल ही में खुली है। भर्ती किस किस डिपार्टमेंट में दोस्तों? पंचायतों और न्यायालयों में जो है भर्ती है आपकी। gram panchayat जो होती है उनमें, प्लस जो न्यायालय यानी कि जो कोर्ट्स होते हैं, अदालतें होती हैं, उनके अंदर जो भर्ती है वो खुली है। बेरोजगार युवाओं के लिए सुनहरा अवसर है दोस्तों, आप अभी इन फॉर्म्स को भर सकते हो, ठीक है ना। और क्वालिटी क्या क्या चाहिए, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो सभी के सभी हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है दोस्तों, आपको मैं ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से दिखाऊंगा कि ये जो वैकेंसी है वो कब आई है और इसके अंदर कौन-कौन से अलग-अलग पद हैं, हर एक डिपार्टमेंट में कितने पद उसमें सर्जित किए गए हैं। सर्जित करने का मतलब है कि उसमें निकाले गए हैं कि इतने पद आप इस डिपार्टमेंट में आप भर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो बिल्कुल लास्ट तक देखना, आपको बिल्कुल अच्छी जानकारी दी जाएगी, वो भी ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको नोटिस दिखाता हूँ ग्राम पंचायतों के बारे में। तो देखो, राज्य की 300 पंचायतों में पशु चिकित्सा उपकेंद्रों को मंजूरी, पशुधन सहायक एवं जलधारी के 600 पदों के सर्जन को स्वीकृति। यहाँ पे सर्जन कई लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा। सर्जन का मतलब होता है दोस्तों, वहाँ पे उस वैकेंसी को भरने की जो प्रक्रिया होती है उसे बोलते हैं सर्जन। ये जो नोटिस है दोस्तों, जयपुर 6 मई का नोटिस है। इसमें आप लोग देख सकते हो क्या कहा गया है। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान राज्य की 300 ग्राम पंचायतों में नए पशु चिकित्सा उपकेंद्र खोलने तथा इन केंद्रों के लिए पशुधन सहायक एवं जलधारी के 300-300 पदों के सर्जन को मंजूरी दी है। मुख्यमंत्री ने क्या कहा है कि राज्य की जो 300 ग्राम पंचायतें हैं, 300 ग्राम पंचायतों में नए पशु चिकित्सा उपकेंद्र खोले जाएंगे। अब वहां पे काम करने के लिए व्यक्तियों की भी आवश्यकता होगी, तो इसके लिए उन्होंने दो पद निर्धारित किए हैं, पशुधन सहायक और जलधारी। इनके 300-300 पद निर्धारित किए हैं, यानी कि 300 पशुधन सहायक के प्लस 300 जो है वो जलधारी के। तो टोटल दोस्तों 600 पदों पे यहाँ पे भर्ती है, जो काफ़ी बड़ी भर्ती मानी गई है। 600 पदों पे यहाँ पे भर्ती है, 600 पदों के सर्जन को स्वीकृति यहाँ पे दी गई है। इस प्रकार श्री गहलोत ने प्रत्येक उपकेंद्र के लिए एक पशुधन सहायक तथा जलधारी के एक एक पद के सर्जन को मंजूरी दी है। जैसे कि जो पशु चिकित्सा उपकेंद्र है उसके साथ साथ जो जितने भी उपकेंद्र होते हैं उनमें एक पशुधन सहायक प्लस एक जलधारी के जो वैकेंसी है वो भी यहाँ पे दी है, ठीक है ना। तो टोटल दोस्तों अब 600 नई वैकेंसियां अचानक से आपके सामने उभर कर आई हैं। ये तो है सिर्फ पंचायतों के, आगे न्यायालयों की मैं बताऊंगा टोटल आपकी 1150 तक पहुंच जाएगी। इतने पदों पर आपकी यहाँ पे नई भर्तियां आई हैं, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने आपको समझा दिया क्या कहा गया है। गहलोत ने जो है वो भी हाल ही में 600 पदों के सर्जन को मंजूरी दी है। अब देखो, उल्लेखनीय है कि वित्त वर्ष 2019-20 के बजट में मुख्यमंत्री ने आगामी पाँच साल में राज्य में नए 1500 पशु चिकित्सा उपकेंद्र खोलने की घोषणा की थी। कब? जब वित्त वर्ष 2019-20 चला था, यानी पिछले साल। तो इन्होंने कहा था कि पाँच साल में 1500 नए पशु चिकित्सा उपकेंद्र खोले जाएंगे। इसके दृष्टिगत वर्ष 2019-20 में 400 पंचायतों में तथा वर्ष 2020-21 में 200 पंचायतों में ये उपकेंद्र स्वीकृत किए जा चुके हैं। पहले ये 400 प्लस अब 200 केंद्रों में और किए जा चुके हैं, टोटल हो गए 600 और 600 ही यहाँ पे पद निकाल दिए और 600 ही पंचायतों में ये उपकेंद्र खोल दिए गए हैं, ठीक है ना। आई बात समझ में? तो मुख्यमंत्री की इस स्वीकृति से पशुपालकों को पंचायत स्तर तक पशुधन के उपचार की सुविधा मिल सकेगी। पहले क्या दोस्तों, जैसे देखो ग्रामीण जो इलाके थे, जो ग्राम पंचायत के अंडर में आते थे, वो क्या अपने पशुओं को लेकर शहरी इलाकों में जाते थे, वहाँ पे सर्जन से अपना इलाज करवाते थे, मतलब पशुओं का जो भी ट्रीटमेंट होता था वो करवाते थे। अब क्या है, वो ग्राम स्तर पर भी अपना जो पशु है उसको ले जा करके पशु का इलाज करा सकते हैं। क्यों? क्योंकि हर एक ग्राम पंचायत में एक पशु चिकित्सा उपकेंद्र होगा, ठीक है ना। वेटनरी ट्रीटमेंट सेंटर जो है वो आपके ग्राम पंचायत में ही हो जाएगा। इसी के लिए पशुधन सहायक और जलधारी के 600 पदों को जो है टोटल भर्ती की जो मंजूरी है वो दी गई है। तो जो लोग इस फील्ड से हैं उनके लिए दोस्तों सुनहरा अवसर है। प्लस इसमें एजुकेशनल एलिजिबिलिटी इतनी कम है कि आप लोग आराम से भर सकते हो, जिसका भी मन करे वो भर सकता है। इसके अंदर ज़्यादा कोई बाउंडेशंस नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप पशुधन से ही हो या फिर आप किसी भी डिपार्टमेंट से हो, आप भर सकते हो फॉर्म को। वो मैं आगे आपको बताऊंगा वीडियो में, वन बाय वन डिस्कस करेंगे सभी चीज़ों को बिल्कुल आराम से। इस नोटिस में सिर्फ इतना ही है दोस्तों कि 2019-20 में 400 और अभी 2020-21 में 200 पंचायतों में उपकेंद्र खोलने की स्वीकृति मिल चुकी है और इसी के तहत ये जो है पशुधन सहायक और जलधारी के 300-300 पदों के सर्जन को मंजूरी मिल गई है, ठीक है ना। ये तो हो गया इसका नोटिस। बात करें हम अगले नोटिस के बारे में। अगला नोटिस क्या है दोस्तों? अगला नोटिस जो है वो है न्यायालयों की भर्ती के बारे में। न्यायालय आप समझते होंगे दोस्तों, अदालत, कोर्ट, ठीक है ना, अदालत कह दो या कोर्ट कह दो, आप लोग समझते होंगे यार, समझदार हो आप लोग, ठीक है। तो देखो जयपुर का ये नोटिस है, 6 मई का ये नोटिस है। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत, पहले ये देखो, प्रदेश में 48 नए न्यायालयों के मुख्यमंत्री की स्वीकृति, विभिन्न कैडर के 550 पदों के सर्जन को मंजूरी। देखो 600 पद तो उसमें हो गए पशु सहायक उपकेंद्र में, प्लस 550 इसमें हो गए, टोटल पद हो गए 1150। कितने पद हो गए टोटल? 1150 यहाँ पे पद हो चुके हैं। 1150 पदों पे भी अचानक से इस महामारी के टाइम पे वैकेंसी आई है, तो ये सोने पे सुहागे वाली बात है, है ना। अब देखो यहाँ पे क्या है दोस्तों, 48 नए कोर्ट खोलने के आदेश दिए हैं मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने, स्वीकृति दी है। तो क्या है इसके अंदर, कहाँ कहाँ खुलेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। देखो मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने राज्य में 48 नए न्यायालय खोलने तथा इनके लिए विभिन्न कैडर के 550 पदों के सृजन को स्वीकृति दी है। उल्लेखनीय है कि मुख्यमंत्री ने वित्त वर्ष 2021-22 के बजट बजट पर बहस तथा वित्त एवं विनियोग विधेयक पर चर्चा के दौरान विभिन्न श्रेणी के न्यायालयों को खोलने की घोषणा की थी। उन्होंने कहा था कि जो अपर लेवल पे जो न्याय मिलता है, क्यों ना वही न्याय बिल्कुल निचले निम्न स्तर पर मिल जाए तो बात ही अलग होगी। इसीलिए उन्होंने 48 नए न्यायालय खोलने की स्वीकृति दी है। अब देखो, हम आगे पढ़ते हैं इस नोटिस के अंदर क्या कहते हैं। और हाँ दोस्तों, आगे आप लोगों को ये नोटिस पूरा देखना है। वैसे तो मैंने इस, इस वीडियो में आपको मैं पूरा नोटिस पढ़ाऊंगा, लेकिन फिर भी आपको दोबारा देखना है तो आप लोग राजस्थान गवर्नमेंट की वेबसाइट पर जाके इस नोटिस को चेक कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आगे क्या कहता है यहाँ से। इसी क्रम में श्री गहलोत ने बीकानेर, अलवर, भीलवाड़ा एवं जोधपुर में वाणिज्यिक न्यायालय खोलने को मंजूरी दी है। कॉमर्शियल कोर्ट जो होते हैं, उन्होंने जालोर, सिरोही, वैर, डूंगरगढ़, नैनवा, सरदारशहर, नसीराबाद, कठूमर, सादुलशहर, बेंगू, अनूपगढ़, नीमका थाना तथा गंगापुर सिटी में अपर जिला न्यायाधीश न्यायालय की स्वीकृति दी है। यहाँ पे दोस्तों बीकानेर, अलवर, भीलवाड़ा और जोधपुर, यहाँ पे तो खुलेंगे वाणिज्यिक न्यायालय। अब देखो भाई, कोर्ट खुल रहे हैं तो जाहिर सी बात है वहाँ पे काम करने वाले कर्मचारी भी होने चाहिए, इसीलिए 550 पदों के ऊपर वैकेंसी निकाल दी है। तो यहाँ पे तो ये वाणिज्यिक न्यायालय खुलेंगे, प्लस जालोर, सिरोही, वैर, डूंगरगढ़, नैनवा, ये जो मैंने आपको नाम बताए हैं, यहाँ पे अपर जिला न्यायाधीश न्यायालय खुलेंगे, जिससे कि लोगों को यहाँ पे अपने होम कैडर लेवल पे ही इनको न्याय मिल जाएगा, ठीक है ना। तो अब नेक्स्ट देखते हैं अपने क्या कहते हैं। नेक्स्ट है कि मुख्यमंत्री ने दौसा गोमुंदा, दौसा गोगुंदा, बालेसर, पीलीबंगा, रावतसर, थानागाजी, मुंडावर, खाजुवाला, हिंडोली तथा छबड़ा में वरिष्ठ सिविल न्यायाधीश एवं अतिरिक्त मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट न्यायालय टोंक, चुरू, जैसलमेर, ये दोस्तों यहाँ पे पदों के नाम है कि कौन कौन से न्यायालय वहाँ पे खुलेंगे। टोंक, चुरू, जैसलमेर, झुंझुनू, श्रीमाधोपुर, सोजत, सुमेरपुर, निवाई, गंगापुर, नोखा, संगरिया, लक्ष्मणगढ़, लोहावट, बाप, भोपालगढ़, बीदासर, सैंपऊ एवं बसेड़ी में अतिरिक्त सिविल न्यायाधीश एवं न्यायिक मजिस्ट्रेट न्यायालय तथा राजसमंद, पाली और अलवर में विशिष्ट न्यायिक मजिस्ट्रेट एनआई एक्ट प्रकरण खोलने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। तो ये यहाँ यहाँ पे दोस्तों जिन क्षेत्रों के मैंने नाम लिए हैं वहाँ वहाँ पे अभी हाल ही में न्यायालय खोले जाएंगे, यानी कि कोर्ट्स खुलेंगे, कचहरियाँ खुलेंगी, नहीं बनेगी, और उनके अंदर अब काम करने के लिए कर्मचारी भी चाहिए। तो कौन कौन से कर्मचारी चाहिए वो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ। देखिए, श्री गहलोत ने इन न्यायालयों के लिए पीठासीन अधिकारी, कौन कौन से अधिकारी दोस्तों? पीठासीन अधिकारी, सीनियर मुस्लिम, ठीक है ना, स्टेनोग्राफर, शहर रिश्तेदार, रीडर, लिपिक, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी आदि के 550 पद स्वीकृत किए हैं।
मुख्यमंत्री के इस निर्णय से पक्षकारों को स्थानीय स्तर पर ही न्याय मिलने में आसानी होगी तथा न्यायालयों में लंबित प्रकरणों को जल्द निपटाया जा सकेगा। क्या है दोस्तों, अब कोर्ट नए खुल जाएंगे, अदालतें नई खुल जाएंगी, तो उससे क्या होगा कि जो मुद्दे जो लटके हुए थे काफ़ी सालों से, वो अब जल्द ही निपटाए जाएंगे और जो भी नए मुद्दे आएंगे वो हाथों हाथ ही उसे फास्ट ट्रैक कार्रवाई के थ्रू उन्हें निपटा दिया जाएगा, ठीक है ना। तो इनके जो पीठासीन अधिकारी, सीनियर मुंसरिम, स्टेनोग्राफर, शहर रिश्तेदार, रीडर, लिपिक, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी इत्यादि के जो पद हैं वो 550 पद हैं। तो इन पे जो है आप लोग फॉर्म भर सकते हो अगर आप लोग न्यायिक सेवा में कार्य करना चाहते हैं तो। आगे आप पशुधन चिकित्सा केंद्र में कार्य करना चाहते हैं तो जो 300-300 पद थे पशुधन सहायक और जलधारी के, आप उनके अंदर वैकेंसी में भर सकते हो, ठीक है ना। तो ये थी दोस्तों लेटेस्ट न्यूज़, नई वैकेंसी आ चुकी है। अब दोस्तों बात करें कि इनकी जो क्या है एजुकेशन एलिजिबिलिटी क्या है, शैक्षणिक योग्यता क्या है, तो आप लोग 10वीं, 12वीं और ग्रेजुएशन बेस पे इसको फॉर्म भर सकते हो। ग्रेजुएशन बेस पे आपको सीनियर पोस्ट मिलेगी, 12वीं बेस पे आपको क्लर्क लेवल की, 10वीं बेस पे आपको फोर्थ ग्रेड कर्मचारी जो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है उसकी आपको पोस्ट मिल जाएगी, ठीक है ना। तो अच्छी बात यह है कि जो लोग टेंथ पास है वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, जो लोग ट्वेल्थ पास है वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, प्लस जो लोग ग्रेजुएट हैं वो भी अपनी सीनियर जॉब यहाँ पे पा सकते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो ये थी आज की लेटेस्ट न्यूज़। तो अच्छी लगी हो तो वीडियो को सभी लोगों तक शेयर कर देना। इसके अलावा दोस्तों हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और हमारे कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, कोई भी क्वेरी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और हाँ चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो कैसी रही, कौन कौन फॉर्म भरने के लिए स्वीकृत है, वो लोग कमेंट में हम जल्द से जल्द कमेंट करो, ठीक है ना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान। और हाँ अपनी स्टडी कंटिन्यू रखें।